हेलो फ्रेंद्स हाज मैं आपके लागं कि मैं Selled Assignment इस Assignment में आपको मैं Assignment के साथ यह भी बताँगा कि last date किया आपके Assignment submission की और कैसे आपने Assignment को submit करना है और कहां आपके Assignment को submit करना है और साथ मैं कैसे better presentation कर सकते हैं आप assignment में और कैसे आप improvement कर सकते हो assignment में बूब में एक ही वीडियो में बताऊंगा मेंसे एक ही वीडियो में आपको पोरा पोरा method में बताऊंगा कि कैसे आपने बनाना है कैसे submit करना और कहा submit करना है और कैसे आप better presentation कर सकते हो assignment में क्योंकि mainly अगर आप assignment में better presentation करते हो तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हो और साथ में मैंने एक playlist नाइगरू सॉल्ड assignment की session के लिए उसका link मैं इस इस इंड बॉक्स में insert कर दिया है और साथ में जो इस assignment का question paper है उसका link मैं इस इस इंड बॉक्स में insert कर दिया है तो बहाँ से जाके आप question paper को download कर सकते हो और साथ में मेली playlist को भी check कर सकते हो जो भी मैंने assignment upload की session के लिए ताकि अगर आपको assignment करना जाते हो अगर वो playlist में upload की हुई है यह मैंने playlist में given होगी तो आप वहाँ से जाके कर सकते हो तो हमेशा जब भी आप YouTube पे कोई study video देखते हो बनाई है या कोई video बनाई है study video तो अगर मान लोगो third part को बतार आप third part देख रहे हो तो बाकी के दो part का link हमेशा डियोट्यूबर ने decision box में insert किया होता है तो हर एक assignment में हमेशा या कोई video भी study video आप देखते हो तो हमेशा decision box चेक किया करो और कभी भी आपको कोई भी problem आती है IGNU में तो किसी से भी inquiry मत करो कि कोई girl आपको कुछ भी पतासता क्यों बोलेगा ऐसा करो बैसा करो अगर कोई भी आपको problem है कोई भी issue है IGNU से related तो direct आपके study center से contact करो या फिर आपके regional center से contact करो क्योंकि सबसे better guidelines आपको आपका study center ही दे सकता है या फिर आपका regional center दे सकता है किसी और से आप पूछाओ कि वो आपको wrong information भी दे सकता है फिर उसको भी knowledge नहीं होगी हो वो कुछ ऐसे पता देगा कि यह है करो वो करो लेकिन for your better guidelines हमेशे आपके study center से contact करो किसी से मत पूछो डारेक्ट आपके study center से contact करो क्योंकि वो ही आपको सबसे अची guidance दे सकता है तो अगर आपको मेरी assignment अच्छी लगे तो मेरी assignment को like कीजिए मैंने तार्गेटर का 500 likes का तो मेरी 500 likes के दार्गेटर को पूरा करे में ले help कीजिए और जो मैंने link decision box में insert किया playlist का उसको अपने study course में share कीजिए अपने friends का share कीजिए ताकि कोई और students भी इगनो से लेड़ेटर जो students है वो अपने assignment time से बना सके और time से submit कर सके आप भी अपने assignment time से बनाना और time से submit करना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली वार आएंगे तो मेरे चैनल को subscribe केजिए और bell icon को प्रेस केजिए ताकि next time में कोई इगनोगी assignment upload करूँ तो उसकी notification आपको जल जल मिल सके और अगर आपको subject related assignment होगी तो आप time से बना सकते हैं तो subscribe जूरू करें चैनल को और bell icon को जूरूर प्रेस करें और comment section में आपने मुझे पताना है कि मेरे assignment आपको कैसे लगी है और rating काने मेरे एकनोग assignment की 10 pointer scale में या आपको लगता है 10 pointer में से किस level की assignment में और कोई भी suggestion हो assignment या video importance related तो वो भी आपने मुझे पताना है ताकि next time में next section में और अच्छी assignment बना सकूँ और आपको और अच्छी assignment रवाट कर सकूँ और जब भी आपको assignment पापिस मिले submission के बाद तो आपने मुझे जरूर पताना कि आपको 100 में 100 में से कितने marks मिले सौ में से कितने marks मिले ताकि next section में next year में मैं और improvement कर सकूँ और आप और अच्छा score कर सकूँ और comment section में जरूर आपने ये भी पताना है कि अगर कई पर भी error होगा assignment में तो क्या error है और क्या उसकी correction है तो वो भी आप मुझे पताना comment section में ताकि बागी के ignorance related students comment section चेक करके उस error को correct कर सके तो error जरूर बताओ कि क्या error होगा और क्या उसकी correction है और चैनल को subscribe जरूर करो और bell icon को जरूर प्रेस करो और अगर assignment अच्छी है कि तो मेरे assignment को like किईजिए तो यह है आपका question paper आपके assignment का इसका link में इस इंसर्ट कर दिया है तो वहाँ से जाके आप उसको download कर सकते हो तो सिर्फ आपने last page ही print out करना है पूरी के पूरी assignment print out करने के जूरुत नहीं है सिर्फ आपको last page ही print out करना होता है और जहाँ पर सिर्फ questions हो दिया आपके सारे सारे questions सिर्फ उसी page को print out करो और उसको assignments पहले attach करो यह आपका compulsory attach करना और सबस्पहला है जब यह आप कोई भी assignment मिलती है आपको unsolved assignment इग्नूर से मिलती है या कहीं और से आप दूनते हो तो सबस्पहला हमेशे चेक करना आपका subject code हमेशे आपका subject code सबस्पहला है चेक करो और second आपने चेक करना है session क्योंकि अगर आप previous session के assignment बनाओ दे तो उसके marks आपको नहीं मिलेंगे जिस session के लिए assignment बनाते हो उस session के जुरूर चेक करो कि वो session के लिए है या नहीं तो session जरूर चेक करना आपका और सिब लास पेजी प्रिंट आउट करना है पूरी एक पुरी assignment प्रिंट आउट करने की जूरूरत नहीं है अगर जो link मैंने दिया है इन decision box में अगर वो working नहीं करेगा तो आप एकनों की website पर जाकि डाउट कर सकते हो और आपकी assignment पर 100 marks की होती है 100 number की है तो जनलिस में 3 parts होते हैं और different different शब्दों में different words में आपको हर एक पार को करना होता है अगर मालो कहीं पर आपको words नहीं लिखे है तो आप अपने according to जितने marks का है उस recording आप कर सकते हो अपने according कर सकते हो जैसे हमालो अगर आपको two marks का है कोई question है उसमें लिखाने कितने words में करो तो two marks के लिए आप generally 50 words लिखो वैसी अपने according आप adjust कर सकते हो जैसे में में जल्यशों आपको तो next में आपको यह पताऊंगा कि आपकी submission rate है और कैसे आपने submit करना और कहां आपने submit करना आपकी assignment को तो जो student ने enroll किया है इस साल जुलाई में उनकी last rate है April next year में और जो student next year January में admission लेंगे उनकी last date है October next year में तो यह date करे बाद चेंज हो जाती है जैसे April date आपकी March हो जाएगी October date जाके September हो जाएगी तो ऐसा मत करो कि आप last date पे submission करो आपकी assignment को इसको try करो July बाद student इसको अपने जाके January February next year में submit कर देना और वैसे January February students इसको October जाके June July में submit कर देना अब time से आप submit कर दोगे इसका फाइदा क्या रहेगा अगर आप time से submit करोगे तो आपको time से बापिस मिल जाएगी और में लिए जो एगनु में आपके जो question paper होते है assignment के यान जो questions आते हैं चांसित होते हैं उन में से questions आपको final exam में आए तो आप time से assignment को submit करना ताकि आपके time से बापिस ले लो तो एक तरह की जो आपकी questions है assignment में available तो एक तरह की important questions यह जिनके chances maximum होते हैं आपकी final exam में आने के तो जो भी current assignment है या पिछले साल की assignment भी देख लेना और साथ में अगर आपको previous question पर मिलते हैं तो उन सारे questions को पढ़ लो क्योंकि चांस से आपके exam में उन में से questions आएंगे अगर मालो किसी assignment question में option है जैसे मालो दो में से आपको एक ही करना है तो assignment में तो आपको एक ही करना है लेकिन final exam के लिए आपको दोनों question पढ़ने हैं हो सकतर जो आपने question नहीं किया वो वाला exam में आए तो option में सारे सारे जो भी question available होते चाहे option है नहीं है सारे सारे question आपको final exam के लिए पढ़ने हैं और कहां आपने submit करना है आपके assignment तो coordinator of the student study center तो जो भी आपने study center select की होंगे त वहाँ पर study center में कोई निगो आपके coordinator select होते है protocol program के लिए जैसे bachelor of arts के लिए different होगे bachelor of sciences के लिए different होगे bachelor of commerce के लिए different होगे जो भी आपका course है उसके लिए आपके coordinator different different होगे तो assignment बनाने से पहले आपके coordinator या फिर आपने study center से पूछना है कि आपने assignment किशी में नहीं है जैसे कई ज़यकर बोलते है कि आप common subject के assignment एक में बनासकते हो जैसे माल लोग मैं example लेते हो हिंदी का subject जैसे माल लोग हिंदी के दो subject है तो अपने study center से पूछना है कि हम common subject के assignment एक में बना सकते हैं या नहीं मिना सकते हैं तो अगर बोलते हैं तो बना सकते हैं तो एक तरकी saving हो जाएगी आपकी क्योंकि आपकी पार्टिकलर assignment है वो पार्टिकलर teacher के पास जाती है जैसे आपके हिंदी के assignment है तो हिंदी के discipline के पास जाएगी टो English ask है english की teacher के बंख जाएग पहले जानकरी ले लो किसी बनानी है कैसे बनानी है और एक भी बनासकते हैं या नहीं.. तो जो आपके assignment है वह आपकी 30% weightage इसकी means 100 marks की assignment है तो जो final result आपका बनेगा उसमें 30% weightage आपकी assignment की है और 70% weightage आपकी final exam की है तो 30% weightage बहुत जादा है आपकी तो try करो उसमें 25% से जादा कि score करेंगे try करो ताकि आपका क्या हो अगर आप 25% से ऊचे ओपर score करते हो assignment में 30% में से तो आपका pointer बहुत ही अच्छा बनेगा तो main improvement के लिए आपको जो आपका percentage या फिर आपका pointer की improvement के लिए assignment बहुत ही important है अगर आप assignment में अच्छा score करते होगे आपकी final percentage final pointer अच्छा बनेगा और जो आपके assignment वो 100 marks की है और इसमें minimum 35 marks passing के लिए चाहिए लेकिन आपने कभी भी assignment बनाई होगे school level या कहीं पर भी अगर आपके 10 marks के assignment है तो आपको 7 to 8 marks मिली जाएगा अगर अपने पूरी assignment बना दिये और और improvement कर दिये तो 89 मिल सकते है तो means आपको 70 to 80 marks अपको 100 में से मिली जाएगा अगर आपने assignment को पूरा किया ह तो next में आपको बताऊँगा कींस है कैसे आपने assignment को improvement करनी है assignment में कैसेouse improvement करनी है means आपने 70 को 80 में convert करना है कैसे 80 को 90 में convert करना है means आपने improvement कैसे ही है अपने assignment है तो उसके ले हले आपके जो भी आपने study centre slack किया होगे वो generally half कोई ने कोई study institute ही होता है मेले डिग्री कॉलेज, कोई ने कोई इंस्टीट ही होगा, स्टड़ी इंस्टीट, तो आपके आसपास, कोई ने कोई आपके फ्रेंड्स या कोई नोन, वहाँ पर एग्लोर कोर्सिस कर रहे होंगे, तो जैसे मालो अपके हिंदी का सब्जेट है, तो आपकी जो असपास, जो भी आपके फ्रेंड्स या नोन है, जो Hindi स्देक्ट आपके Study Center में पढ़ रहे होंगे तो उसे आपने जान करी लेनी है कि Hindi के टीचर किस पर नंबर देते हैं क्योंकि करे टीचर आपको देते हैं नंबर अगर आप लैंती लेखोंके उस नंबर देंगे कर teachers ज्यादा pages भरोगे उसमें नमबर देंगे कर teachers प्रॉपर सजास्ट चार कि sketch pen से लिखोगे उसमें नमबर देंगे तो वो जानकर यह आपने regular students से ले ले नहीं है कि हिंदी के teacher किस पर नमबर देंगे क्योंकि आपने हमेशा देखा होगा कई पर अपने assignment बनाते हो अगर आप according to teacher हमेशा assignment बनाओगे तो आप automatic अच्छा score करते हो तो according to teacher assignment बनाने के लिए करो जो भी regular students बहाँ पर पढ़ रहे होगे उनसे जानकर ले लो कि teacher किस पर नमबर देंगे ऐसा ही आपने हर एक assignment के लिए करना है जैसे आप लो इंग्लिश के assignment तो English के student से पूछना है क्योंकि जो इंग्लिश के student पढ़ रहा होगो उसको better guidance दे सकता है तो को भी आपका subject होता है तो जो भी वहाँ पर regular students उस subject को पढ़ रहे होगे जिसके आप assignment बना रहे हो अगर आप 95 से उपर score करोगे भी तो आपको pointer बहुत ही अच्छा बनेगा तो improvement के लिए आप अपने according भी को improvement कर सकते हो इस तरह की बहुत सारी videos YouTube पे अबलेवल है कि आप improvement कैसे कर सकते हो उनको आप दे सकते हो तो main target assignment को improve करना है और better presentation हमिशा रखने है assignment में तो आप वीडियोस भी दे सकते YouTube में बहुत सारी videos है या फिर अपने according भी आप improvement रिदा सकते हो आपने भी assignment बना होगी आपको पता है कि कैसे आप अच्छा score कर सकते हो तो main target है 95 marks गेर करना assignment में और कभी भी आपको कोई भी problem आती है एक ग्रूम में जैसे मैंने बताया था कि तो हमेशा direct आपके study center रे पूछो किसी और से पूछो कि बोलेगा वो वो accurate हो भी सकता नहीं भी सुकता है तो better है कि better guidelines के लिए कोई भी issue होता है किसी topics related assignments related examinations related subject related कोई भी issue हमको होता है तो direct आपके study center से आप contact करों किससे better guidelines आपको study center ही दे सकता है या फिर आपने regional center से contact कर सकते हो तो हमेशा किसी भी issue से related direct contact करो आपके study center से तो इस तरह का front page में आ सकते हो आप इसमें मैंने आपका enrollment number डाला है आपका name आपका address program code regional center study center study center code mobile number email इसमें try करो mobile number और email वही register insert करना जो आपने registration के time इगनों में insert किया है अब इस तिसरा की file आप मुधसको हो word file में मुधसर या किसजी और format में या फिर इस तरह की बहुत सारी images bi आपने net मिल जाती है video format में word format में या फिर इस तरकी images भी मिल जाती है तो बहुत से आप देशकते हो लेकिन उन में और इसमें क्या difference रहेगा अब इसमें आपने देखा जो मैंने बनाया है इसमें नहीं मेंन subject code डाला है नहीं semester डाला है नहीं आपके year है नहीं subject name है अब इसके advantage क्या रहेगी अब जो भी मैंने इसमें details रही है ये थारी details आपके common रहेगी हर semester में, हर year में और हर subject के लिए तो मिज़ अगर आपने इस तरह का प्रेज एक front page बना दिया है और इसका print out ले लिए आपने तो same print out के आप बहुत साथ British क्रा सकते हो तो same pages आप बहुत साथ किसी समेश्ठर मेंנी उसका सकते हो किसी भी ear में using क सकते हो किसी भी subject के लिए use कर सकते हो मि Cornshear की सेविंग हो जाएग के अगर मानोळ आप इसमे subject auto आपने डाल दिया अगर आप एक पार प्रिंट आउट लेडिये तो वह प्रिंट आउट आप उसी स्ब्जेक्ट में उज़ करोगे और वैसे अगर आप इसमेस्टर डाल दोगे या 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 ये तो तो सेम पीज आप पर्टिकलर इयर से लेटीड है या फिर पर्टिकलर समेस्टर है लेटीड हो तो ट्रैकर और जो डिटेल में मैंने बताई है इनको ही आपने अपने फ्रेंट पेज में डाना है ताकि एक तरकी सेविंग आपकी हो जाए जब आपका समेंट बापिस करोगे बापिस मिलेगी सैंजण के बाद अगर आप फ्रेंट पेज में कुछ में मार्क नहीं किया है तो वो फ्रेंट पेज आप नेक्स्ट मेस्टर में किसी और समेस्ट में भी किसी और सब्जेक के लिए यूज कर सकते हो तो for saving front page में ऐसी detail मत insert करो और तो front page आपने पहले attach करना है और उसके वज़ आपने attach करना आपका जो अपका identity card आपको इगनू से मिला है उसका print out लिलो और उसकी बहुत सा फोट से जालो ऐसे identity card attach करना अपको अपको identity card attach करना चाहिए क्योंकि अगर मालो अपने front page में कोई-कोई error दिया है आपकी detail में तो जो अभी आपका studies entry आइगनू वाले हैं तो वहां से आपकी correction कर सकते हैं identity card थे क्योंकि वहां पर आपकी detail unique है और तो थर्ड आपने attach करना आपका question paper जो मैंने बताया था कि आपकी question assignment question booklet में last page होता है January आप maximum 2 page है उसका print out ले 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 लो से उसी उसी पूसी page का और fourth आपने attach करना आपकी assignment तो पहले आपका front page फिर आपका ID card फिर आपका question paper फिर आपका question paper फिर आपकी assignment इसके साथ आप एक और चीज attach चाह सकते हो अपके subject name, subject code और year के लिए एक page ले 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 लुए उसे तो में handwriting लिख दो जो मैंने बताया था कि front page में बबच ढलो उसके ले एक separate page लगा दो उसमें handwriting लिख दो उसको attach करना question paper से पहले अपने according तो अगर माल लो study center बोलता है कि आप common subject के assignment एक ही file या एक ही note में बना सकते हो तो उस case में क्या होगा आपका पहर आपका front page फिर आपका ID card फिर आपका question paper फिर पहले assignment फिर दूसरे question paper फिर assignment तो front page फिर आपका एक ही बार use होगा और जब आपका assignment पापस मिलेगी किसी भी year में तो अगर आपका front page फिर ID card में कुछ नहीं लिखा होगा तो same front page same ID card फिर आप किसी और year में किसी और semester में किसी और subject के लिए use कर सकते हो तो saving करने के लिए try करो front page में ऐसी कोई detail में डालो जो आपकी same select same year में use होगी और ऐसा कोई compulsory नहीं है कि आप इसको type करके बना सकते हो चाहे तो आप इसको handwriting भी बना सकते हो proper sketch pencil सजाज जाके बना सकते हो ऐसा को fast rule नहीं है कि आपको इसको type करके बनाना है इसको चाहे तो आप handwriting भी बना सकते हो sketch pencil सजाज जाके तो अपने according कोई भी improvement करो आप वो better रहेगा आपके लिए तो चाहे handwriting नहीं हो चाहे type करके वो better रहेगा तो में आपको better presentation कर नहीं है तो किसी भी तरीकर आप अपने according changes ला सकते हो तो यहां से आपका assignment स्टार्ट हो रही है तो जो भी आपका जैसे जहां assignment चैनल आपके 3 parts के होती है तो जो भी आपका part चल रहा है और जो भी आपका question है question और जो आपका answer है और जो headlight bolted portion है try करोगे उनको sketch pen या black pen से लिखो क्योंकि better presentation के लिए आपको देखा होगा अपने कभी भी school level या गहीं पर भी अगर आप proper स्टार्ट के लिखने के लिखते हो assignment को proper sketch pen के use करके तो आपके better presentation रहती है assignment में और आप better score करते हो तो headlighting portion जो और जो भी आपका भाग चला question है answer है bolted portion उनको sketch pen या black pen से लिखो और try करना कि जो आप sketch pen या black pen या black pen या पी जो आपका pen चेंज करते हो तो इक तरह का better bad effect रहता आपका assignment में assignment का आपके bad effect रहेगा teacher के उपर assignment check करेंगे तो for better better effect आपके better better assignment presentation के लिए क्या करो आप same pen use करना same sketch की यूद करना पूरी की पूरी assignment में और इसका ध्यान रखोगी इसको आप final exam में भी आप जब करोगे तो बहाँ पर भी इसका ध्यान रखना और यह समद करना कि आप पहले sketch यूद करेंगे फिर black pen यूद कर रहे हो बोल्रिक पोश हैड्लाइन इसके लिए तो अब sketch pen यूद करेंगे तो samey sketch यूद करना black pen यूद करेंगे तो samey black pen और इस assignment में जो भी मैंने question किया है जैसे मैं लोब कोeg question अगर 500 show words को आपको करना है तो मैंने इसमें पांसो से ज्यादा words का किया है बोसकता है मैंने 700 700, 800 words का किया है ऐसा मैं ने इसलिए किया है हर एक question को पहले पूरा वरो हर in question आपने पूरा पढ़नाे है उनको ही आपने assignment मिलखना है पूरा बुरा लिखने के जूरत नहीं है, जो आपको question point review से important लगेंगे, सिर्फ आपने उनको ही लिखना है, extra content को हटा दो क्योंकि इसमें extra content है, जो आपको important लगेंगे, question point review से उनको ही अपने assignment में लिखना है, तो हर एक question को पहले पूरा पढ़ो, और फिर extra content को हटा दो, और जो जो main points अपको है उनको लिखो, इसका फाइदा क्या रहेगा, एक तो आपके assignment प्यार से अच्ची बनेगी, second आपको assignment के knowledge भी होगी, और मैंने जैसे बताया था कि final exam में chances है कि, जो आपके assignment के questions है, वो ही final exam में आएंगे, तो एक तरह कि आपके assignment नोर सी है, तो जो आपको assignment पापिस में लेगी, तो बहां से आप जो पढ़ोगे, तो आप इसली उसको remember कर सकते हो final exam के लिए, तो हर एक question को पहले पूरा पढ़ो, और main point से अपने लिखना है, extra content हड़ा दो, यह तने words में वोला, उसमें compile करो, ताकि आपके assignment भी अच्छी बने, आपको assignment के knowledge भी हो, और यह से आपकी final exam के त्यारी भी हो जाए, तो मैं इसमें slowly move कराऊंगा, ताकि आपको time मिल सके, अगर आपको speed ज़्यादा लगेगी, तो आप pause करके भी लिख सकते हो, लेकिन मैं इसमें slowly move कराऊंगा, अगर speed ज़्यादा होगी, तो आप pause करके लिख देना, और कोई भी error हो पर तो उसकी collection जुरूर बताना comment section में, और क्या आपकी क्या error है, क्या collection है, वो भी करना, तो अपने according आपके error collection ठीक कर देना, कोई भी error होगा, क्या जिए. झाल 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 तो यहाँ पर आपकी assignment complete होती है तो अगर आपको मेरी assignment अच्छी लगे तो मेरी assignment को like कीजिए मैंने target का 500 likes का तो मेरी 500 likes के target को पूरा करमी लाइब कीजिए और जो भी आपके study groups से बापर assignment की playlist को share कीजिए उसका link में इस इन बॉक्स में insert कर दिया जैसे में बताया है ताकि कोई और भी इस assignment को time से बना सके और time से submit कर सके और मेरी बागी की assignment भी वहाँ से जा की देख सकता है और अपनी assignment अगर कोई बनानी होगी उनने तो time से बना सके और time से submit कर सके आप भी assignment को time से बनाना और time से submit करना तो अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार रहे होंगे तो चैनल को सब्सकाइब केजिए और बैल लाक्न को प्रेस केजिए ताकि नेक्स टाइम मैं कोई भी अप्लोड करूँ तो उसकी नोटिशिशन आपको जल्द सेल मिल सके हैं तो बैटर जल्दी नोटिशिशन के लिए क्या करो बैल हीकिन को प्रेस करो चैनल को सब्सक्राइब करो और कुमेर्ट सेक्षन में आपने मुझे बताना है कि मेरी असाइमिट आपको कैसी लग रही है और कोई वी एरर होगो तो उसकी कोलेक्शन भी साथ में बताना एरर किया तो वो भी आपने मुझे बताना है ताकि next time मैं और better assignment बना सकूँ और improvement कर सकूँ और आपको और अच्छी assignment पुराइट कर सकूँ और जब आपको assignment पापस मिले के check होने के बाद तो आपने मुझे जरूर पताना कि आपको 100 में से कितने marks मिले हैं ताकि next time में और next session में आपको मैं और अच्छी assignment दे सकूँ और आप और अच्छा score कर सकूँ तो thanks for watching my assignment मिलते हैं फिर next assignment में बाई बाई झाल सकूँ झाल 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 झाल